जय हिंद friends, myself Sumit Lakshkar. आज हम one shot में class tenth history chapter five print culture and the modern world complete करने वाले हैं। इसी one shot की वीडियो के अंदर थर्टी मिनट्स के अंदर साढ़े तीन पेज के नोट्स हैं, साइंस के, सोशल के, मैथ के, इंग्लिश ग्रामर के, मेरे भाई बोर्ड एग्जाम्स आने वाले हैं, हिंदी ग्रामर के, सभी के नोट्स आपको मिल जाएंगे फ्री ऑफ कॉस्ट हमारे व्हाट्सएप चैनल से, लिंक डिस्क्रिप्शन में है इसी वीडियो के, आप जाकर देख सकते हैं और फ्री ऑफ कॉस्ट सारे नोट्स ले सकते हैं। स्टार्ट करते हैं हमारी इस वीडियो को बिना किसी तरीके। फर्स्ट टॉपिक है हमारा दी फर्स्ट प्रिंटेड बुक। चाइना में पहले होती थी हैंड प्रिंटिंग, जिसको द्वारा वहाँ के जो लोग थे वो एक पेपर लिया, एक वुड ब्लॉक लिया, उसके ऊपर उन्होंने छेद करके आकृति बनाई और फिर एक इंक सरफेस ली, उसको इसके अगेंस्ट में रब करा रब करा और ऐसे उन्होंने अपना एक पेपर तैयार करा जिसके ऊपर उन्होंने लिख दिया। हम्म अब ऐसे उन्होंने कई सारे वुड ब्लॉक को जोड़ा और एक बुक बनाई जिसको वो कहेंगे अकॉर्डियन बुक। ठीक है, इसकी लिमिटेशन ये थी कि हम इसमें सिर्फ और सिर्फ एक साइड पे लिख सकते हैं, प्लस ये लकड़ी है जो कि गल जाती है पानी के कांटेक्ट में आने से। यूज़ ऑफ बुक्स, इन बुक बुक का इस्तेमाल होगा, सिविल सर्विस एग्जाम है उसमें लोगों को पढ़ना है, इसलिए बुक्स लिखेंगे लोग ताकि लोग पढ़ें। हम्म और अर्बन कल्चर ग्रो हो रहा था, यानी जो लोग थे उन लोगों को ऑटोबायोग्राफीज लिखनी थी, पढ़नी थी और अपने एक्सपीरियंस शेयर करने थे और बाकी चीज़ें भी थी जो कि लोगों को लोगों को नीड थी बुक्स की, इसलिए, और मर्चेंट्स को अपने रिकॉर्ड लिखने थे, इसलिए बुक्स की नीड थी। ओके, जापान, जापान में ये बुक पहुंची, इस टेक्नोलॉजी को पहुंचाया बुद्धिस्ट मिशनरीज ने। एक ओल्डेस्ट बुक मिली है हमें डायमंड सूत्रा, जो कि एक बुद्धिस्ट बुक है, जो कि इस बात का सबूत है कि बुद्धिस्ट मिशनरीज ने अकॉर्डियन बुक की टेक्नोलॉजी को पहुंचाया था जापान में। हम्म टेक्सटाइल पे लिखने लगे तो लोग, पेपर मनी बन गई थी जो आज हम देखते हैं, और कार्ड्स वगैरह बनने लगे थे लोग, गेम खेलते लोग गेम वगैरह खेलते थे कार्ड से हैं। और विजुअल मटेरियल स्टार्ट होने लगा था प्रिंट, यानी हमें पेंटिंग देखने को मिलती है एक उकियो नाम की, जिसको पेंट करा है किटागावा उटामारो ने। ठीक है, चलो ठीक है। सेकंड टॉपिक है हमारा print comes to Europe. Silk route के थ्रू ट्रेड होता था और ऐसे पेपर इंट्रोड्यूस हुआ था यूरोप में। हम्म ट्रेड हुआ और कभी कभी ना कभी पेपर इंट्रोड्यूस हो गया, जो कि यूरोपियन ने देख लिया, अरे पेपर है ये, अच्छा अच्छा ऐसे लिखते हैं लोग, अच्छा मतलब पहला पेपर पहुंच गया था यूरोप में, उसके बाद में पहुंची अकॉर्डियन बुक बनाने की टेक्नोलॉजी। ओके, जो कि लेके गए थे इटालियन व्यक्ति मैक्रोपोलो। हम्म यूरोप में डिमांड थी, वही सब चीज़ है कि मर्चेंट्स को रिकॉर्ड लिखने थे, सिविल सर्विस एग्जाम था और अर्बन कल्चर ग्रो हो रहा था, इसलिए नीड थी बुक्स की। बट वहाँ पे इतना ज़्यादा प्रोडक्शन नहीं होता था, वुड ब्लॉक की टेक्नोलॉजी भी स्लो थी, पॉपुलर हो गई थी बट स्लो थी वो। हम्म तो यहाँ पे need is the mother of invention, Gutenberg की प्रिंटिंग प्रेस यहाँ पे डेवलप होती है। गुटेनबर्ग का बैकग्राउंड है, वो एक मर्चेंट के बेटे थे बेटे थे ओलिव और वाइन फैक्ट्रीज में उन्होंने काम करा था, वो गोल्ड स्मिथ थे और सोनार भी थे। गोल्ड स्मिथ यानी सोनार और और लोहार भी थे, ठीक है। और वेलम, वेलम एक लग्जरी चीज़ होती है जो कि सर्वाइव कर गई, क्योंकि जो एरिस्टोक्रेसी क्लास के लोग हैं वो जानवरों की खाल पे लिखा हुआ पसंद करते हैं, इसलिए। हम्म, प्रोडक्शन बाय बुक्स, जो हैंड्स के द्वारा, हाथों के द्वारा प्रोडक्शन होता था, उसको एंटायरली डिस्प्लेस कर दिया गुटेनबर्ग के प्रिंटिंग प्रेस ने, ओके। और इनका, इसका इन्वेंशन हुआ था ती-, 1430 में, और इनके इन्वेंशन के बाद 300 सालों तक कोई और इन्वेंशन हुआ ही नहीं, यानी बहुत, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट इन्वेंशन था इनका, इसलिए अपन इसको पढ़ रहे हैं। हम्म, चलो अब देखेंगे print revolution and its impacts. देखो बुक्स फ्लडेड हो गई थी, यानी बह रही थी मार्केट में। ओरल कल्चर और हियरिंग कल्चर ग्रो हो रहा था। सेक्रेड सिंबल्स और बलाड यानी, यानी दादी नानी वाली कहानियाँ लोग लिखते थे बुक्स में। इलस्ट्रेशन होता था बुक्स के पेजेस का, यानी ऐसे डिज़ाइन बना रहे हैं। हम्म, और विलेजेस में जो ग्रुप बन रहे हैं और उनको हम कहेंगे संघ, और टाउन्स में जो ग्रुप बन, ग्रुप बन रहे हैं उनको हम कहेंगे टेवरन, जो कि लोग ग्रुप बना के एक दूसरे को पढ़ते थे और सुनाते थे बुक्स, यानी ओरल और hearing culture. Hmm, religious debates and fear, लोग जो रिलीजियस लीडर्स थे जैसे कि उलेमास और पॉप, उनके दिल में फियर था कि बुक्स लोगों को एनलाइटन ना कर दें, इरिलीजियस थॉट्स स्प्रेड ना कर दें, और वैल्यूएबल लिटरेचर जो कि उनका धर्म ग्रंथ है उसको डिस्ट्रॉय ना कर दें। और क्रिटिसाइज करते थे वो प्रिंट को। और उनके अगेंस्ट में कई सारे रेवोल्यूशनरीज थे जैसे कि मार्टिन लूथर, उन्होंने उनके चर्चेस के अगेंस्ट में 95 थीसिस लिखी थी, और रोमन कैथोलिक चर्च ने फिर कई काफ़ी सारे लॉज वगैरह बनाए थे, और फिर ऐसे कई सारे प्रोटेस्टेंट्स और रिफॉर्मेशन वाले खड़े हो गए थे लोग। प्रोटेस्टेंट्स रिफॉर्मेशन हुआ था फिर, यानी कई सारे लोग ऐसे खड़े हुए थे जो कि बात करते थे कि यार तुम अपनी डोमिनेंस हटाओ, हमें बुक्स वगैरह प्रिंट करने दो, ऐसे ही। हम्म, प्रिंट एंड डिसेकेंट, मेनाक्यू एक मिल वर्कर थे जो कि मिल्क, जो कि इटली के थे। उन्होंने बाइबल का मैसेज जो कि एक धार्मिक ग्रंथ है उसको री इंटरप्रेट करा था और बताया था कि बाइबल ऐसा नहीं कहना चाहती जो कि ये पोप कह रहा है, बाइबल कहना चाहती है ऐसा, ठीक है। और इसकी सजा उनको मिली थी, उनको एग्जीक्यूट कर दिया गया था रोमन कैथोलिक चर्च के द्वारा। और फिर उसके बाद एक, एक इंडेक्स निकाला, इंडेक्स ऑफ प्रोहिबिटेड बुक्स 1558, ओके, जिसको द्वारा उन्होंने कुछ टॉपिक्स बताए थे जिनके ऊपर जो कोई भी व्यक्ति बुक नहीं लिख सकता। हम्म? दी रीडिंग मैनिया, यानी एक नई पढ़ने वाली पब्लिक इमर्ज हो गई। स्कूल्स वगैरह सेटअप किए गए थे जो कि लिटरेसी को पढ़ाते हैं और लोग लिटरेट होंगे तो वो पढ़ेंगे। और हम्म, न्यू फॉर्म्स ऑफ लिटरेचर जैसे कि बलाड्स यानी दादी नानी वाली कहानियाँ, दादी नानी वाली कहानियाँ, और फोक टेल्स यानी पुरानी लोकगीत, और बुक्स और पॉकेट साइज की बुक्स जो कि जिनको हम इंग्लैंड में कहेंगे पेनी चेपी बुक और फ्रांस में कहेंगे बिब्लियोथिक ब्लेव। हम्म, और पीरियोडिक प्रेस आ गई थी जो कि करंट अफेयर और ट्रेड और वॉर और एंटरटेनमेंट के बारे में लिखती थी, और लोग अपने आइडियाज़, साइंस के बारे में, फिलोसफी के बारे में लिखते थे ऐसे। ट्रम्बल Therefore tyrants of the world, देखो जो पूरे वर्ल्ड के क्रूअल हैं, दबदबे वाले हैं, ज़मींदार टाइप हैं, लैंडलॉर्ड्स हैं, उनका तख्तोताज ट्रम्बल यानी शेकिंग करने लगा, यानी हिलने लगा, मतलब उनका तख्तोताज हिलने लगा, क्रूअल लोगों का, ज़मींदार लोगों का, लैंडलॉर्ड्स लोगों का। हम्म Spreading of idea and enlightenment of masses through the print, ये होता होता था। लुइस सेलेस्टिन का यहाँ पर एक स्टेटमेंट है, the book is the most powerful Indian engine of progress and spreading opinion of masses and sweep away despotism, यानी जो निरंकुशवाद है उसको भगा देना और लोगों के आइडियाज़ को स्प्रेड करना, लोगों को एनलाइटन करना। देखो print culture and France revolution, France में जो रेवोल्यूशन हुआ था उसमें प्रिंट ने क्या रोल प्ले करा वो देखते हैं। लोगों के आइडियाज़ को स्प्रेड करना, एक नया मोड़ देना डायलॉग का और डिबेट का, और क्रिटिसाइज करना मोरालिटी ऑफ किंग, यानी जो राजा की नैतिकता है उसको क्रिटिसाइज करना, लोगों को न्यूज़ के बारे में इंफॉर्मेशन देना। और प्रिंट देखो आपके माइंड को डायरेक्टली शेप नहीं करती, बट आपको एक पॉसिबिलिटी देती है कि आप ऐसे भी सोच सकते हो। मैं धार्मिक व्यक्ति हूँ, बट मैं जब पढ़ूंगा कि यार ऐसे भी मैं सोच सकता हूँ, तो मुझे एक न एक तरीका मिलेगा सोचने का। ओके, दी नाइनटीन सेंचुरी, चलो एक सेकेंड, टाइम है 1801 से लेकर 1899 तक, उसको हम कहेंगे नाइनटीन्थ सेंचुरी। वुमेन के क्या हाल थे, वो पढ़ती भी थी, लिखती भी थी, और कुछ महिलाएं बाकी महिलाओं को लिख के यानी बुक्स के थ्रू अपने घर में कैसे बिहेवियर रखना है, अपने पास हस्बैंड की कैसे सेवा करनी है और कैसे अपन खाना अच्छा बना सकें, ये सब चीज़ें सिखाती थी। और कुछ महिलाएं जो उनके साथ डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है उसको समझती थी और उसको लिखती भी थी, जैसे कि जॉन सिस्टर जी, John Austen, A U S T E N Austen, और ब्रॉन्ट सिस्टर और जॉर्ज एलाइट, ऐसी कई सारी महिलाएं थी। हम्म? देखो चिल्ड्रंस के लिए देखो फर्स्ट चिल्ड्रन प्रेस डेवलप हो गई थी फ्रांस में, जो कि उसके ऊपर सेंसरशिप होती थी, यानी देखेंगे देखेंगे कि प्रिंट क्या लिख रही है, क्या छाप रहे हैं लोग बच्चों को पढ़ाने के लिए। हम्म? ग्रिम ब्रदर्स <clears throat> जर्मनी के रहने वाले थे, इन्होंने कई सारे क्षेत्रीय गानों को पीजेंट्स से कलेक्ट करके एक बुक में लिखा। ओके, ग्रिम ब्रदर्स। और वर्कर्स के लिए देखो लिटरेसी ठीक ठाक थी, तो वर्कर्स पढ़ते भी थे और लिखते भी थे बायोग्राफीज, ऑटोबायोग्राफीज। हम्म और लाइब्रेरीज में जाके पढ़ते थे, और क्या पढ़ते थे, पॉलिटिकल ट्रेड्स, यानी क्या राजनीतिक माहौल है, न्यूज़ है हमारे देश में, ऐसा। ओके, फर्दर इनोवेशन, धीरे धीरे इन्वेंशन होता है हर चीज़ में। पहले इन्वेंशन होता है कि मैंने अपना यूट्यूब चैनल खोला, बाद में उसमें इनोवेशन हुए, बाद में उसमें उसमें कई सारे बदलाव हुए कि मुझे पढ़ाना आया अच्छे से, मुझे पता चला कि यार मुझे शॉर्ट नोट्स बनाने चाहिए, मुझे पता चला कि मुझे शॉर्ट वीडियोस भी अपलोड करनी चाहिए। ऐसे कई सारे समय के साथ साथ चेंजेस होते हैं हर चीज़ में, वो और ज़्यादा डेवलप होती है। सेंटिकल प्रेस आ गई थी जिसको बनाया था रिचार्ड एम हुई के द्वारा। ऑफ प्रेस आ गई थी जो कि छः कलर से लिख, लिख सकती थी लिख सकती थी एक बार में। इलेक्ट्रिकल प्रेस आ गई थी।
और पेपर बनाने का मेथड और ज़रा अच्छा हो गया था और सस्ता हो गया था। और नोवेल्स आ गई थी जो कि पीरियडिकल टाइम पे अपने एक एक नोवेल प्रोड्यूस करती थी, अपनी सीजन्स प्रोड्यूस करती थी, सीजन्स। हम्म और ग्रेट डिप्रेशन के टाइम पे बहुत ज़्यादा सस्ते हो गए थे पेपर। हम्म और डस्ट कवर्स और जैकेट्स वगैरह बनने लगी थी बुक्स को प्रोटेक्ट करने के लिए। India and the world of print. India में पहले होती थी पत्थरों पर प्रिंटिंग प्रिंटिंग यानी मैन्युस्क्रिप्ट कहेंगे अपन उसको। बस उसकी लिमिटेशन ये थी कि वो ख़राब हो जाता है, कीड़े मकोड़े उसको खा लेते हैं, पानी की तो बात ही छोड़ो। Print comes to Europe, India कैसे आया था? गोवा में आया था कनकनी लैंग्वेज में, ब्रिटिशर्स आए थे, उन्होंने पोर्टुगीज आए थे, सॉरी पोर्टुगीज आए थे, उन्होंने कनकानी लैंग्वेज में अपनी प्रिंटिंग स्टार्ट करी थी गोवा में। उसके बाद फिर मलयालम, उसके बाद फिर तमिलनाडु लैंग्वेज में, सॉरी तमिल लैंग्वेज में, उसके बाद फिर मलयालम, उसके बाद फिर इंग्लिश लैंग्वेज में इंग्लिश लैंग्वेज में बाद में आई थी। और हमारी जो मैन्युस्क्रिप्ट थी वो किस लैंग्वेज में थी? अरबियन, संस्कृत और पर्शियन। ओके, ध्यान रखना। जेम्स अगस्टस हिक्की, उन्होंने अपनी पहली पत्रिका स्टार्ट करी थी जो कि इंग्लिश पत्रिका थी, बंगाल गजट। एक कमर्शियल पेपर था जो कि किसी के दबाव में नहीं था और सभी के बारे में लिखता था। कंट्रोवर्सी हुई थी ब्रिटिश ऑफिसर से और गवर्नर जनरल वॉरेन हेस्टिंग्स ने इनकी पत्रिका को बंद करा दिया था। इंडियन पत्रिका थी बंगाल गजट, पहली पत्रिका जिसको स्टार्ट करा था गंगाधर भट्टाचार्य ने। जी हाँ, नाम भी स्पेलिंग और स्पेलिंग भी आपकी बुक के हिसाब से सेम है। Religious reforms and public debate. Hindu और मुस्लिम ऑर्थोडॉक्सी वो बात करते थे कि महिलाओं को पढ़ने मत दो, महिलाओं को दबाव में रखो और ऐसी ऐसी पुरानी पुरानी बातें करते थे। और रिफॉर्मर्स जैसे कि <clears throat> राजा राम मोहन रॉय और कई सारे और रिफॉर्मर्स वो बात करते थे आज़ादी की, लिबरलिज्म की। हम्म? उनकी राजा राम मोहन रॉय की पत्रिका थी संवाद कौमुदी और दो न्यूज़पेपर थे, पर्शियन न्यूज़पेपर पर्शियन लैंग्वेज में 1821 में स्टार्ट हुए थे, जैन आई जहाननामा और शम्सुल अखबार। और एक गुजरात एक गुजराती न्यूज़पेपर भी था बॉम्बे समाचार। हिंदू ऑर्थोडॉक्सी का न्यूज़पेपर था समाचार चंद्रिका और मुस्लिम से अपना फतवा जारी करा था प्रिंट के थ्रू, उलेमाज ने करा था 1867 में। और हिंदूज ने भी अपनी एटीन्थ सेंचुरी में रामचरितमानस को प्रिंट कर लिया था। उनकी दो प्रेस थी लखनऊ में और बॉम्बे में, नवल किशोर नवल किशोर प्रेस और Shri Venkateshwara press. Okay, new forms of publication. अब अलग अलग तरह से लोग पब्लिकेशन कर रहे हैं, यानी प्रिंट को ला रहे हैं। कैसे लाएंगे? कार्टून्स के थ्रू, यानी कम, किसी के ऊपर कमेंट करने के लिए। नोवेल्स के थ्रू, हम नोवेल के थ्रू किसी का भी इमोशन, एक्सपीरियंस और उसके जो उस समय के साथ रिलेशनशिप रहा है उसको समझ सकते हैं। ये नोवेल का कल्चर पहला, नोवेल का कल्चर पहला था यूरोप में, बाद में पहुंचा इंडिया में। हम्म? पेंटिंग होती थी, पेंटिंग के थ्रू लोग विजुअल मटेरियल है जिसके द्वारा वो लोग समझ सकते हैं उस समय की सोसाइटी, पॉलिटी और कल्चर और उस समय का जो भी इतिहास रहा है, जो भी उस समय की सोसाइटी रही है उसको। हम्म? राजा रवि वर्मा की पेंटिंग हमें दी है बुक में। लिटरेसी ठीक ठाक थी और लिटरेसी लिटरेसी की वजह से लोग ऐसे वगैरह लिखते थे, लिरिक्स लिखते थे और ग्रोथ वगैरह अपनी एक्सपीरियंस लिखते थे। हम्म?
वुमेन एंड प्रिंट, महिलाएं अपनी बात करती थी प्रिंट के थ्रू अपनी शिक्षा की, वुमेन एजुकेशन की। लिबरल हस्बैंड और फादर्स पढ़ाते थे, बट हिंदू ऑर्थोडॉक्सी या मुस्लिम ऑर्थोडॉक्सी नहीं पढ़ाती थी, अपनी महिलाओं को पढ़ने लिखने नहीं देते थे। महिला रिबेल करती थी, जैसे कि कैलाश वासनी जी ने अपनी बंगाली लैंग्वेज में एक ऑटोबायोग्राफी लिखी है अमर जीवन 1876 में, और कैलाश वासनी जी और देवी जी और ताराबाई शिंदे और पंडिता रमाबाई ऐसी कई सारी महिलाएं हैं। पंडिता रमाबाई ऐसी कई सारी महिलाएं हैं। वर्नाकुलर प्रेसेस यानी पुरानी लैंग्वेज में जो प्रेसेस थी वो ये बात करती थी महिलाओं की एजुकेशन की, और कई सारे इशू हैं जैसे कि महिलाओं की रीमैरिज और उनकी एजुकेशन और नेशनल मूवमेंट की बात करती थी। और राम चड्ढा जी की एक प्रेस है वर्नाकुलर लैंग्वेज में श्री धर्म विचार, एग्जाम्पल है वो तो आपका। Print and poor people, books सस्ती हो गई थी क्योंकि पेपर सस्ता हो गया था, और लैंडलॉर्ड्स वगैरह बनाते, लैंड पैटर्न्स यानी पैट्रॉन्स यानी जो बड़े बड़े ज़मींदार हैं वो लाइब्रेरीज वगैरह बना रहे हैं ताकि जो पीजेंट्स जाके पढ़ सकें और वो उनको वाहवाही और उनकी वाहवाही कर सकें, उनको सम्मान दे सकें पीजेंट्स, इसलिए लाइब्रेरीज वगैरह बनाते थे land patroners. Issues of caste discrimination began to write, यानी जो कास्ट के नाम पे जो डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है उसको लोग उसको लिखते थे, जैसे कि ज्योतिबा फूले, उनकी एक बुक है गुलामगिरी 1871 में लिखी थी उन्होंने, और बी आर अंबेडकर लिखते, बी आर अंबेडकर और ई वी रामास्वामी नायकर, ऐसे कई सारे और लोग भी थे जो, जो कि लिखते थे। वर्किंग क्लास के लोग भी लिखते, लिखते थे, जैसे कि काशी बाबा कानपुर के mill worker, under the name of Sudarshan Chakra उन्होंने अपनी एक बुक लिखी है सच्ची कविताएं। हम्म? Print and censorship earlier was only on Englishman in India. Eighteen twenties में कलकत्ता सुप्रीम कोर्ट ने कई सारे रूल्स रेगुलेशन, रेगुलेशन लाए थे जो कि प्रिंट को रोकते थे। बट 1835 में गवर्नर जनरल विलियम बेंटिक ने इन लॉज को रिवर्स कर दिया था, ख़त्म कर दिया था। बट बाद में 1857 के बाद सेंसरशिप बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो गई थी, स्ट्रिक्ट हो गई थी। हम्म? नेटिव प्रेस आ गई थी जो कि हमारी खुद की लैंग्वेज में लिखती थी। बट बाद में एक एक्ट आया था 1878 में वर्नाकुलर प्रेस एक्ट, जो कि उनकी फ्रीडम को छीनता है और उनको इंडियन लैंग्वेज में लिखने को नहीं देता और बोलता है कि आप रातों रात अपनी प्रिंट को अपनी लैंग्वेज चेंज कर दो वरना हम आपको बंद करा देते हैं, बंद करा देंगे रातों रात ऐसा। और केसरी एक इंडियन प्रेस थी जो कि बात करती थी रेवोल्यूशन की और नेशनलिस्ट मूवमेंट की, हम्म? जिसको स्टार्ट करा था बाल गंगाधर तिलक ने। तो यहाँ तक हमारी थी history, print culture and the modern world की। आपकी वीडियो यहाँ पर ख़त्म होती है। धन्यवाद। नोट्स मिल जाएंगे आपको फ्री ऑफ कॉस्ट, साइंस के, सोशल के, मैथ के, इंग्लिश के, हमारे व्हाट्सअप चैनल से लिंक डिस्क्रिप्शन में है। धन्यवाद। जय हिंद।